हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने इस channel study with AK chauhan में। आज मैं फिर से आप लोगों के बीच लेकर के CVP monitoring by the transducer. Last lectures में हमने देखा था कि CVP को मेज़र करने के कई सारे तरीके थे, जिसमें हमने एक डायरेक्ट मेथड भी देखा था बाय द आईवी सेट, एक हमने मैनोमीटर की मदद से देखा था। इस लेक्चर में हम समझने का प्रयास करेंगे कि क्या Transducer होता है और Transducer की मदद से हम CVP को कैसे मेज़र कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को इस लेक्चर में हम समझने का प्रयास करेंगे। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। और जो भी आपके वैल्यूएबल कमेंट्स हैं वो कमेंट बॉक्स में अवश्य डालें। तो आइए चलते हैं, देखते हैं कि what is the transducer. ये रहा हमारा Pressure transducer. इधर मैंने दोस्तों थोड़ा सा समझाने के लिए आपको इस Pressure transducer के जो डाय-, डायफ्रामेटिक पोर्शन है जिसका, या जहां मैं कहूँ Transducer में जहां डायफ्राम लगा होता है उसको मैंने अलग इमेज में दिखाया है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे लेफ्ट हैंड साइड पर जो दिखाया है ये हमारा Pressure transducer का ही एक पार्ट है। और कहूँ तो ये this is the main part of this transducer, क्योंकि डायफ्राम इसी में लगा होता है और उसका ही काम होता है, या मैं कहूँ इस Pressure transducer का काम क्या होता है, ये प्रेशर सिग्नल को कन्वर्ट्स करता है किसमें, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, और वो सिग्नल हमें फिर मॉनिटर पर हमें दिखाई देने को मिलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक डेफिनेशन लिखी हुई है, it is a device used for invasive monitoring in intensive care units which converts pressure signal to the electrical signal. मतलब ये एक Transducer है जिसको जो क्या करता है, प्रेशर सिग्नल को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदलने का काम करता है और उसकी मदद से invasive blood pressure monitoring में हमें हेल्प करता है। या मैं कहूँ invasive, invasive blood pressure monitoring हमारी जो होती है वो इसी Transducer की मदद से हम कर सकते हैं। ठीक है, दो टाइप से blood pressure monitoring होती है, एक invasive blood pressure monitoring और एक हमारी होती है non invasive blood pressure monitoring. ठीक है, तो invasive blood pressure monitoring, जो आर्टेरियल blood pressure monitoring होती है, ये सारी चीज़ें हम इस Pressure transducer की मदद से कर सकते हैं। ठीक है, अब हम चलेंगे आगे। आगे हम देखते हैं, ये इमेज आप देख रहे हैं, ये Pressure transducer की इमेज है। इसमें आप देख रहे हैं एक आईवी सेट लगा हुआ है, एक मॉनिटर से कनेक्ट करने के लिए मॉनिटर को, डिजिटल मॉनिटर को कनेक्ट करने के लिए एक कनेक्टर बना पोर्ट दे रखा है यहाँ पर इन्होंने। और एक हमारा जो मैंने भी आपको दिखाया था जिसमें हमारा डायफ्राम लगा होता है Pressure transducer का, वो है। एक फ्लशिंग डिवाइस लगी हुई है, ये हमारी फ्लश डिवाइस है। ठीक है, तो ये रहा, ये जो है ये हमारा पूरा Pressure transducer है जिसकी मदद से हम क्या करेंगे, अपना, अ, CVP को मॉनिटर कर सकते हैं। ठीक है, या जो भी नॉन इन्वेसिव मॉनिटरिंग है वो हमारी इन सब की हेल्प से की जा सकती है। तो Transducer आपको समझ आ गया होगा। यहाँ पर कुछ मैंने नॉमेनक्लेचर वाला पार्ट आपको दिखाने का प्रयास किया है। एक निपल वॉल्व लगा हुआ है, एक थ्री वे स्टॉप कॉक है जो प्री असेंबल्ड है Transducer के साथ, इसको हमने अलग से नहीं लगाया। ठीक है, तो यहाँ पर आपने देखा निपल वॉल्व क्या करता है, फ्लश करने का काम करता है। ये थ्री वे स्टॉप कॉक है, जिस तरफ थ्री वे स्टॉप कॉक लगा हुआ है दोस्तों, ये वाला ईंट हमारा पेशेंट ईंट को है।
तो जब भी आप पेशेंट बेड साइड जाएंगे तो आप देखेंगे कुछ इस तरह से आपको वहाँ पर सिस्टम देखने को मिलेगा। एक हमारा मॉनिटर लगा हुआ है, एक आईवी स्टैंड पर यहाँ पे आप देख रहे हैं IV solution in pressure bag, मतलब एक प्रेशर बैग में हमने आईवी सॉल्यूशन को लगा रखा हुआ है। Transducer है विद फ्लश डिवाइस के साथ, प्रेशर ट्यूबिंग्स हैं, थ्री वे स्टॉप कॉक है और पेशेंट का जो कैथेटर है सीबीसी है। इस तरह से ये पूरा सिस्टम ऑर्गेनाइज होता है एक सीबीसी को मेज़र करने के लिए या CVP मॉनिटरिंग के लिए, ठीक है। या कहूँ INVASIVE BLOOD PRESSURE MONITORING के लिए हमें ये पूरा सिस्टम तैयार करना होता है, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए, एक प्रेशर बैग चाहिए, एक Transducer किट चाहिए हमको, एक कार्डियक मॉनिटर चाहिए होता है और हमारी जो Transducer है उसके लिए एक स्टैंड की आवश्यकता होती है, वो भी हमें रखना पड़ेगा, ठीक है। और इस तरह से आप देखते हैं कैसे हम यूज़ कर, तो आइए स्टार्ट करते हैं कैसे हमें मेज़र करना है CVP। यहाँ पर सबसे पहले remove the cover of the transducer using antiseptic technique. आपको एंटीसेप्टिक टेक्निक से मतलब कि सेप्सिस पेशेंट को नहीं होना चाहिए, इस तरह से आपको इसको ओपन करना है जिससे इस Transducer की स्टेरिलिटी बनी रहे, स्टेरिलिटी मेंटेन रहे। तो इस तरह से आपको इसको खोलना है। खोलने के बाद आप क्या करेंगे दोस्तों, तो इस तरह से हम क्या करेंगे, इसको ओपन करेंगे। उसके बाद हम अपने नॉर्मल सलाइन को प्रेशर बैग में लगाने के बाद उसको हम आईवी स्टैंड पर हैंग कर देंगे। और इसमें जो प्रेशर दोस्तों हम जो जनरेट करते हैं, इन्फ्लेट करते हैं, वो हमारा 300 हंड्रेड एम एम एच जी तक का प्रेशर होता है। प्रेशर अभी इन्फ्लेट नहीं करेंगे, अभी सिर्फ हम इसको इसमें प्रेशर बैग में लगाने के बाद आईवी स्टैंड पर हैंग कर देंगे, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद दोस्तों हम इस Transducer को आईवी स्टैंड पर फिक्स करेंगे और फिक्स करने के लिए हम एक डीपीटी ऑर्गेनाइज़र की मदद ले सकते हैं। और फिक्स करने के और भी तरीके हो सकते हैं, आप टेप से भी फिक्स कर सकते हैं, लेकिन अगर डीपीटी ऑर्गेनाइज़र है तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद दोस्तों हम नॉर्मल सलाइन को जो है आईवी सेट से कनेक्ट करेंगे, ठीक है। आईवी सेट को हमने क्या किया, नॉर्मल सलाइन वाला जो बैग, बैग था, जो प्रेशर बैग में लगाया हुआ था, उससे कनेक्ट करेंगे, ठीक है। कनेक्ट करने के बाद उसको हम ओपन करेंगे, जो हमारा रोलर है उसको हम ऑन करेंगे जिससे हमारा फ्लूइड आईवी सेट में आ सके। इसके बाद हम जो हमारा Transducer का वेंट पोर्ट है उस वेंट पोर्ट को ओपन करेंगे। कैसे, उसके लिए हमें जो हमारा स्टॉप कॉक का जो हैंडल होता है उसके हम क्या करेंगे, उसको टर्न करेंगे जिससे हमारा वेंट पोर्ट ओपन हो जाए। वेंट पोर्ट ओपन करने के बाद हमारा ये जो फ्लशिंग डिवाइस है इसको हम स्क्वीज़ करेंगे, दबाएंगे, जो जिससे हमारा जो फ्लश वॉल्यूम है, जिससे हमारा जो सॉल्यूशन है फ्लशिंग सॉल्यूशन, वो हमारे सिस्टम के थ्रू होते हुआ वेंट पोर्ट से बाहर निकल जाएगा। इस आईवी लाइन से होता हुआ वेंट पोर्ट से जब बाहर निकल जाएगा, जिससे हमारे सारे एयर बबल्स जो भी होंगे इसके अंदर, जो हमारे एरर क्रिएट करेंगे उस CVP monitoring में, वो सारे बबल्स क्या होंगे, बाहर निकल जाएंगे। तो हम इससे क्या कर सकते हैं, इसको फ्लश करेंगे, किसको, अपने वेंट पोर्ट को, ठीक है। वो फ्लश को प्लस प्रेस करने के बाद, इसके बाद दोस्तों अब हम वेंट पोर्ट को तो क्लोज़ करेंगे और जो भी हमारा रिमेनिंग सिस्टम है या कहें रिमेनिंग हमारा पूरा Transducer लाइन है उसको हम फ्लश करेंगे। किससे, हम अपना जो स्टॉप कॉक है उसको वेंट पोर्ट की तरफ घुमा देंगे तो नीचे जो बचा हुआ सिस्टम है वो पूरा उस फ्लश जो हमारा आ रहा है, जो फ्लशिंग सॉल्यूशन है, वो सारा हमारा फ्लशिंग सॉल्यूशन क्या होगा, उसको पूरी लाइन को फ्लश करता हुआ आगे बढ़ जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम इस पूरी लाइन को क्या कर लेंगे दोस्तों, हम इस पूरी लाइन को कर लेंगे फ्लश। जब हमारी लाइन फ्लश हो जाएगी उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा प्रेशर बैग था उसको हम 300 सौ एम एम एच जी तक उसको इन्फ्लेट करेंगे। उसमें एक मॉनिटर लगा हुआ होता है, ठीक है, उस मॉनिटर में आप देख सकते हैं, उसको हम 300 सौ एम एम एच जी तक उसको हम प्रेशराइज़ करेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, <clears throat> जो भी हमारी ट्यूबिंग्स हैं और जो हमारा कैनुला है उसको हम, जो हमारा सीवीसी है उस ट्यूबिंग्स को हम सीवीसी से कनेक्ट करेंगे और पूरे सिस्टम को एक बार हम क्या कर देंगे, फ्लश कर देंगे। फ्लशिंग जो डिवाइस है उसको स्क्वीज़ करके हम इस पूरे सिस्टम को फ्लश कर देंगे, ठीक है। मतलब हमारा प्रेशर जो था इसमें 300 सौ एम एम एच जी वो और अच्छी तरह से उस पूरे सिस्टम को फ्लश कर देगा। इस तरह से हम पूरे सिस्टम को क्या कर लेंगे, फ्लश कर लेंगे। उसके बाद इस Transducer के वेंट पोर्ट को हम अलाइन करेंगे फ्लीबोस्टैटिक एक्सिस से, जो हमने लास्ट क्लासेस में देख चुके हैं क्या फ्लीबोस्टैटिक एक्सिस होता है। This is the intersection of the fourth intercostal space as well as mid axillary line, ठीक है। यहाँ पर हम इस जो हमारा Transducer है इसके वेंट पोर्ट को अलाइन करेंगे फ्लीबोस्टैटिक एक्सिस से। इसको अलाइन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, फिर हमें जीरोइंग वाली प्रोसेस को इनिशिएट करना है। जीरोइंग करने के लिए आप क्या करेंगे, स्टॉप को जो है उसको पेशेंट साइड की तरफ बंद कर देंगे, मतलब पेशेंट की तरफ वो हमने बंद कर दिया। उसके बाद जो नॉन वेंटेड कैप लगा हुआ था वेंट पोर्ट से उसको आप हटाएंगे, ठीक है। उसको ओपन करने के बाद उसको आप एटमॉस्फेयर में छोड़ देंगे, एटमॉस्फेरिक एटमॉस्फेयर की साइड से उसको आप ओपन रख देंगे, मतलब जो हमारा वेंट पोर्ट है that will be open to the atmosphere. इसे हम जो जीरोइंग करते हैं दोस्तों, ये जीरोइंग हम करते हैं negate the atmospheric effect. Atmospheric effect को कम करने के लिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, जीरोइंग करते हैं, या उसको हम इक्वलाइज करने के लिए हम यहाँ पर जीरोइंग करते हैं। जीरोइंग जब आप ये सब चीज़ कर देंगे उसके बाद आप मॉनिटर है अपना, जो भी कार्डियक मॉनिटर है आपके पास या जो भी मॉनिटर है, उस मॉनिटर में आप जीरो बटन प्रेस करेंगे। जीरो बटन प्रेस करेंगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। थोड़ा सा वेट करने के बाद आप देखेंगे कि उसमें स्ट्रेट लाइन आ गई, स्ट्रेट लाइन आ गई। उसके बाद जैसे ही आप उसमें देख लेंगे कि हाँ स्ट्रेट लाइन आ गई है, मतलब आपका ज़ीरोइंग यहाँ पर हो गया है। उसके बाद आप वेंट पोर्ट को बंद कर दीजिए नॉन वेंटेड कैप के साथ। नाउ आप देखेंगे कि आपके मॉनिटर में जो है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन आ गई है, ग्राफ्स आपको देखना शुरू हो गए और न्यूमेरिकल रीडिंग्स भी आपको देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, तो इस तरह से हम दोस्तों Transducer, Transducer की मदद से हम CVP मॉनिटर कर सकते हैं। ठीक है, और ये बहुत ही एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है पेशेंट्स का, या मैं कहूँ क्रिटिकल केयर जो होती है पेशेंट्स की, इससे हम कई इसको इंटरप्रिटेट करके, आ, इसको हम, आ, जो क्लिनिकल फीचर्स हैं उनके, उनके साथ इसको रख करके अगर देखेंगे, उनसे कोरिलेट करके अगर हम सारी चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे तो पेशेंट्स के बारे में बहुत हमें चीज़ें इससे समझने को मिल जाती हैं। तो ऐसे आपने देखा दोस्तों, इस तरह से हम, अ, CVP मॉनिटर कर सकते हैं। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने वैल्यूएबल कमेंट कमेंट बॉक्स में अवश्य डालें। धन्यवाद।